Hello student, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम quadratic Equation को Solve करना सीखेंगे, वो भी splitting middle term method से और क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की मदद से। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें अगर splitting middle term method से इस quadratic Equation को Solve करना हो तो हम किस तरीके से Solve करेंगे। ठीक है, तो उसके लिए हमें करना क्या होता है, जो भी हमारे पास एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है, यहाँ पर कुछ नहीं है तो यहाँ पर वन है। ठीक है, एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट को सबसे पहले जो कांस्टेंट टर्म है उससे मल्टीप्लाई करना है। तो वन इंटू सिक्सटी थ्री, तो सिक्सटी थ्री होगा। ठीक है, अब हमें करना क्या है, सिक्सटी थ्री के ऐसे फैक्टर निकालने हैं, ठीक है, जिसमें उन दोनों को मल्टीप्लाई करने में तो सिक्सटी थ्री आए, लेकिन माइनस करने पे टू आ जाना चाहिए। अब माइनस क्यों बोला, क्योंकि देखिए सिक्सटी थ्री से पहले जो साइन है वो माइनस का है। ठीक है, तो माइनस करने पर जो है वो हमारा टू आ जाना चाहिए प्लस का। तो कैसे निकालेंगे, तो इसके फैक्टर हम निकाल लेते हैं। एक तो हमारा हो सकता है इक्कीस गुना तीन हमारा सिक्सटी थ्री होता है। ठीक है, अगर इक्कीस में से तीन को माइनस करूं तो क्या दो बन रहा है, नहीं बन रहा है, तो ये तो नहीं हो सकता। दूसरा हमारा हो सकता है नाइन इंटू सेवन, ठीक है, ये भी सिक्सटी थ्री होता है। अगर मैं नौ में से सात को घटा दूं तो दो बन रहा है, हाँ बन रहा है। ठीक है, तो यानी हमें करना क्या है, जो मिडल टर्म है उसको स्प्लिट करना है नाइन और सेवन में। वो कैसे करेंगे, तो पहला सेम रहेगा। अब ये जो टू एक्स है उसकी जगह हम क्या कर देंगे, प्लस का नाइन एक्स माइनस का सेवन एक्स, क्योंकि नौ में से अगर सात जाएंगे तभी तो दो बचेगा, और लास्ट की टर्म भी सेम रहेगी। अब हमें करना क्या है, इन दोनों में से कॉमन ले लेना क्या आ रहा है, तो एक्स कॉमन आ रहा है तो एक्स प्लस नाइन बचेगा। अब यहाँ से कॉमन लेंगे, अब देखिए माइनस है तो माइनस भी कॉमन आएगा, और सेवन और सिक्सटी थ्री दोनों में सेवन भी कॉमन आ रहा है। ठीक है, तो माइनस भी कॉमन लिया है तो ये हमारा सेवन वन आएगा, एक्स बचेगा, और सिक्सटी थ्री कितने पर आता है, ये आता है नाइन पर। अब माइनस कॉमन लिया है तो अंदर वाला हमारा प्लस हो जाएगा और ये नाइन हो जाएगा। ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो। तो फैक्टर कैसे बनेंगे, ये x कॉमन लिया यहाँ पर माइनस सेवन, तो इसको एक साथ लिख देंगे x माइनस सेवन, और जो दोनों ब्रैकेट में आपको दिख रहे हैं हमेशा सेम ही होंगे, तो x प्लस नाइन हमारा एक बार लिख देंगे इक्वल टू ज़ीरो। अब इसको कैसे Solve करना है, दोनों को इक्वल टू ज़ीरो रख देंगे, x minus seven equal to zero, तो x की वैल्यू हमारे पास सेवन आ गई। ठीक है, एक वैल्यू तो ये आ गई, दूसरी वैल्यू के लिए x plus nine equal to zero है तो x की वैल्यू हमारे पास माइनस नाइन हो जाएगी। ठीक है, तो ये हम splitting middle term method की मदद से हम इस तरीके से इस quadratic Equation को Solve कर सकते हैं। अगर अब हमें इसको क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की मदद से Solve करना हो तो वो देख लेते हैं।
तो क्वेश्चन हमारा सेम ही है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें स्टैंडर्ड इक्वेशन से इसको कंपेयर करना पड़ेगा, ठीक है। तो स्टैंडर्ड इक्वेशन हमारी होती है a x square plus b x plus c equal to zero. तो हमारे पास ए क्या होता है, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट, तो यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन हो गया, तो ए तो हमारा वन है, बी हमारा एक्स का कॉफिशिएंट टू है और सी हमारा क्या है, माइनस का सिक्सटी थ्री है, ठीक है। ए बी सी पता लग गया। अब quadratic formula क्या होता है, तो इसमें हम डायरेक्ट एक्स की वैल्यू निकालने के लिए फॉर्मूला लगाते हैं, minus b plus minus under root b square minus four a c upon में टू ए। ये जो फॉर्मूला है ये हमारा quadratic formula है, ठीक है। इसमें अगर हम ए बी सी की वैल्यू पुट करें तो डायरेक्टली Solve करके हमारे पास x की वैल्यू आएंगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर वैल्यू पुट कर देते हैं, तो x is equal to b हमें कितना दे रखा है, टू, तो माइनस फॉर्मूले में है तो टू आ गया, प्लस माइनस, ठीक है। यहाँ पर दोनों साइन होंगे, प्लस का भी माइनस का भी, अंडर रूट पहले करना है b का स्क्वायर, तो मतलब दो का स्क्वायर करना है, फिर माइनस फोर इंटू ए हमारा कितना वन है, इंटू सी हमारा माइनस का सिक्सटी थ्री है, अपॉन में टू इंटू वन। तो हमारे पास क्या बचा है यहाँ पर, minus two plus minus under root चार का दो का स्क्वायर चार। अब सिक्सटी थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास प्लस का टू फिफ्टी टू, क्योंकि माइनस यहाँ भी और माइनस सिक्सटी थ्री के साथ भी है तो प्लस हो जाएगा, अपॉन में बचा हमारे पास टू, ठीक है। अब इसको थोड़ा और Solve करते हैं, तो x इक्वल टू हमारे पास क्या है, minus two plus minus under root, दोनों को ऐड करेंगे फोर और टू फिफ्टी थ्री टू को, तो टू फिफ्टी सिक्स होता है, अपॉन में टू। अब टू फिफ्टी सिक्स किसका स्क्वायर रूट होता है, ये होता है हमारा सोलह का। तो x की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस दो प्लस माइनस सोलह बटे दो। अब इसके आगे क्या Solve करें, देखिए साइन हमारे प्लस भी है माइनस भी है, तो दोनों को सेपरेट कर लेना है। एक बार हम माइनस लेके Solve करेंगे, एक बार प्लस लेकर। तो x इक्वल टू पहले माइनस ले लेते हैं, तो माइनस सिक्सटीन अपॉन टू, तो x आ गया माइनस का अठारह बटे दो, Solve करा तो माइनस का नौ आ जाएगा। और दूसरा हम प्लस लेके Solve कर लेते हैं, x equal to minus two plus sixteen upon two, तो x आ गया हमारा चौदह बटे दो, ये आ गया सात, ठीक है। तो splitting middle term method से करा था तो भी हमारा सेवन माइनस नाइन आ रहा था, और क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से करा तो भी हमारा सेम आ रहा है। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। अब क्वेश्चन हमारे पास है two x square minus eight x minus twenty four equal to zero. तो इसको सबसे पहले हम splitting middle term method से कर लेते हैं। उसके लिए हमें एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट को कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो टू इंटू ट्वेंटी फोर, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, फोर्टी एट आएगा। अब फोर्टी एट के हमें ऐसे फैक्टर निकालने हैं जिसमें दोनों को माइनस करने पर, यहाँ देखिए ट्वेंटी फोर से पहले कौन सा साइन है, माइनस है, माइनस है तो दोनों फैक्टर जो भी आएंगे उनको माइनस करने पे हमारे पास मिडल वाली टर्म आनी चाहिए, मतलब कि माइनस एट आना चाहिए। तो देखिए इसके फैक्टर क्या क्या हो सकते हैं, एक तो ये हो सकता है हमारे पास बारह गुना चार, बारह चौका अड़तालीस होता है, ठीक है, तो ये हमारा बारह में से अगर चार गए तो आठ हो सकता है, तो ये हमारा सही है, ठीक है। तो हमारे पास लिखना कैसे हमको, टू एक्स स्क्वायर, अब माइनस है तो बड़े वाले साइन के साथ माइनस, बड़े वाले नंबर के साथ माइनस लगेगा, तो माइनस का बारह एक्स और छोटे वाले के साथ प्लस लगेगा, क्योंकि माइनस प्लस करेंगे तो जाके माइनस होगा, तो ये हो जाएगा हमारा फोर एक्स, फिर माइनस का ट्वेंटी फोर इक्वल टू ज़ीरो। अब इन दोनों में से कॉमन लेंगे तो टू एक्स कॉमन आ रहा है, तो ये एक्स माइनस सिक्स बचेगा, ठीक है, प्लस इन दोनों में से कॉमन आ रहा है फोर, तो x minus six equal to zero. इन दोनों ब्रैकेट में आपको सेम ही आएगा हमेशा, ठीक है। तो यहाँ कॉमन लिया टू एक्स, वहाँ लिया प्लस का फोर, ये एक फैक्टर हो गया, दूसरा है x minus six equal to zero. अब दोनों को सेपरेटली इक्वल टू ज़ीरो रख देते हैं, तो इक्वल टू ज़ीरो रखेंगे तो two x equal to minus four, x आ गया हमारा माइनस का टू, ठीक है। ऐसे अगले में करेंगे x minus six equal to zero, तो एक्स की वैल्यू होगी प्लस का सिक्स। ये हमारा splitting middle term method था। अब इसी क्वेश्चन को हम क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से करके देखते हैं, तो इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करें, ठीक है। तो हमारे पास जो है ए हो जाएगा टू, बी हो जाएगा माइनस एट और सी हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो हमारे पास जो फॉर्मूला है उसमें वैल्यू पुट करते हैं, minus b plus minus under root b square minus four a c upon में टू ए। तो यहाँ रखेंगे माइनस तो फॉर्मूले में, और यहाँ पर बी की वैल्यू माइनस एट है तो माइनस एट रखेंगे, plus minus under root b square मतलब माइनस एट का स्क्वायर माइनस फोर ए और सी हमारा कितना है माइनस का ट्वेंटी फोर है, अपॉन में टू इंटू टू। आपको सेम वही वैल्यू रखनी है जो आपने क्वेश्चन में से लिखी है ए बी सी की, ठीक है। तो इसको Solve करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ये माइनस माइनस प्लस एट हो जाएगा, फिर प्लस माइनस अंडर रूट, यहाँ क्या बचा एट माइनस एट का अगर हम स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, प्लस में ही आएगा सिक्सटी फोर, और यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का वन नाइन्टी टू हो जाएगा, डिवाइडेड बाय फोर, ठीक है। तो इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो x इक्वल टू आ गया eight plus minus under root टू फिफ्टी सिक्स अपॉन में फोर, ठीक है। तो टू फिफ्टी सिक्स हमारा सोलह का होता है, तो x आ जाएगा हमारा eight plus minus sixteen upon four. तो अब दोनों को हम क्या करेंगे, एक बार प्लस में ले लेंगे, एक बार माइनस में ले लेंगे। तो x equal to eight minus sixteen upon four, तो x आ जाएगा हमारा माइनस का आठ बट्टे चार, तो ये हमारा माइनस का दो आ गया, ठीक है। x की वैल्यू यहाँ माइनस दो हो गई और दूसरे में हम प्लस ले लेते हैं, तो x equal to eight plus sixteen upon four, तो x आ गया हमारा कितना, चौबीस बट्टे चार। इसको Solve करेंगे तो हमारे पास सिक्स आ गया, तो x की वैल्यू सिक्स आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से आप splitting middle term method से या फिर क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की मदद से आसानी से इन इक्वेशन को Solve कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.